दोस्तों, अक्सर भिंडी की सब्ज़ी पकने में टाइम लगता है, इसीलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी ट्रिक जिससे आप भी इसे झटपट बना लेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले तीन चम्मच तेल गरम करेंगे, एक चौथाई चम्मच जीरा डालें और अब हम इसमें मिलाएँगे कटी हुई भिंडी। इसे हमने पहले ही धो कर पोंछ करके ले लिया है। इससे जो सब्ज़ी है हमारी वो बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं होगी। और अब हम इसमें मिलाएँगे कटे हुए आलू, इन्हें भी धो करके पोंछ लिया है। इसे सब्ज़ी अच्छे से खिली खिली पकेगी। इन्हें दो मिनट तक स्टर करके पका लेंगे। और अब हम यहाँ मिलाएँगे एक कटा हुआ टमाटर। जी हाँ दोस्तों, इसी टमाटर से सब्ज़ी झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। तो इसे दो मिनट तक पका लें। इसमें मिलाएँ मसाले, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्ज़ी मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और मैं यहाँ मिला रही हूँ मैगी मसाला, जिससे सब्ज़ी का स्वाद दुगना हो जाएगा। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके इसे ढक करके पाँच मिनट तक पकने दें और बीच बीच में स्टर करते रहें। पाँच मिनट बाद आप देखेंगे सब्ज़ी पक चुकी है। तब इस स्टेज पे आप इसमें नमक डालें और कसूरी मेथी डालें और अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो मेरी तरह हरी मिर्च भी मिला दें। इसे एक बार फिर से मिक्स कर देंगे और इसे दो मिनट तक ढक करके पकने देंगे। दो मिनट बाद आप देखेंगे आपकी लाजवाब भिंडी की सब्ज़ी तैयार है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें नान, पराठा, रोटी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।